मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम होंगे।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रशांत और आप देख रहे हैं Study I T I skills. अभी हम लोग इंजन के lubrication system की स्टडी कर रहे हैं और इसमें हमारे पिछले वीडियो में हमने इंजन के ऑयल पंप की स्टडी की थी। इसमें हमने ऑयल पंप के विभिन्न टाइप्स एवं उनकी कार्यविधि के बारे में जाना था। आज के वीडियो में हम इंजन की lubrication system में प्रयोग होने वाले oil filter की स्टडी करेंगे। आज के वीडियो में हम जानेंगे इंजन ऑयल के गंदे होने का कारण, इंजन ऑयल के गंदे हो जाने की हानियां, इंजन में oil filter की आवश्यकता, इंजन में oil filter के अरेंजमेंट या सिस्टम, oil filter की संरचना, oil filter की कार्यविधि एवं oil filter के प्रकारों के बारे में। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक बहुत ध्यान से देखिएगा। आइए स्टार्ट करते हैं।
मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम होंगे।
आपने देखा होगा कि समय के साथ इंजन ऑयल गंदा हो जाता है, इसका रंग बदलकर गाढ़ा हो जाता है। अगर आप इंजन ऑयल को अपनी उंगलियों के बीच में मसल कर देखेंगे तो आप पाएंगे कि इंजन ऑयल की चिकनाहट खत्म हो गई है एवं आप ऑयल को कुछ खुरदरा भी महसूस करेंगे। इंजन में ऑयल मुख्यतः तीन कारणों से गंदा होता है। वायुमंडल से आने वाली हवा के साथ एवं फ्यूल यानी कि डीजल एवं पेट्रोल के साथ विभिन्न प्रकार की गंदगी एवं धूल के कण इंजन में आ जाते हैं, जो इंजन ऑयल के साथ मिलकर उसे गंदा कर देते हैं। इंजन में ईंधन के दहन से कार्बन के कण उत्पन्न होते हैं। ये कार्बन इंजन के विभिन्न पार्ट्स पर एक काली परत के रूप में जमा रहता है। ये परत यानी कार्बन इंजन ऑयल के साथ मिलकर उसे गंदा कर देता है। इंजन के विभिन्न पार्ट्स के चलते समय ये पार्ट्स आपस में रगड़ते हैं, जिससे धातु के महीन कण उत्पन्न होते हैं। ये धातु के महीन कण इंजन ऑयल में मिलकर उसे गंदा कर देते हैं। ये गंदगी इंजन ऑयल के साथ वापस इंजन के पार्ट्स में अगर जाएगी तो ये दो पार्ट्स के बीच में पहुंचने से उन पार्ट्स के बीच में फ्रिक्शन को बढ़ा देगी, जिससे ये इंजन के पार्ट्स जल्दी से रगड़कर खराब हो जाएंगे। इंजन के पार्ट्स में फ्रिक्शन बढ़ने के साथ इंजन में फ्रिक्शन लॉस भी बढ़ेंगी, जिससे इंजन की इफिशियंसी भी कम हो जाएगी। इंजन के गंदा होने से ये गंदगी उन रास्तों यानी ऑयल गैलरी में भी जम जाएगी जहां से ऑयल होकर गुजरता है एवं ये रास्ते चोक हो जाएंगे। इसलिए यह आवश्यक है कि इंजन के पार्ट्स तक इंजन ऑयल की सप्लाई करने से पहले इस ऑयल को साफ कर लिया जाए। इंजन ऑयल की गंदगी को साफ करने के लिए एक फिल्टर का प्रयोग किया जाता है, जिसे oil filter कहते हैं।
lubrication system में ऑयल पंप एवं मुख्य ऑयल गैलरी के बीच में oil filter लगा होता है। इंजन में संप से आने वाला ऑयल पहले फिल्टर में साफ होता है और उसके बाद इंजन की मुख्य ऑयल गैलरी में पहुंचता है, जहां से यह इंजन के बाकी पार्ट्स के लिए सप्लाई किया जाता है। इंजन में दो प्रकार के oil filter system या अरेंजमेंट प्रयोग किए जाते हैं, full flow oil filter system एवं bypass oil filter system. Full flow type arrangement में ऑयल पंप संप से जितना भी ऑयल उठाता है वह पूरा ऑयल पहले फिल्टर से होकर गुजरता है, यानी फिल्टर में साफ होता है और उसके बाद ही इंजन के बाकी पार्ट्स को सप्लाई किया जाता है। फुल फ्लो सिस्टम में इंजन ऑयल का कोई भी भाग बिना फिल्टर में साफ हुए इंजन के पार्ट्स तक नहीं पहुंचता। यदि कभी फिल्टर चोक हो जाता है तो उस समय भी इंजन के पार्ट्स तक ऑयल की सप्लाई बनाए रखने के लिए इस फिल्टर में एक वॉल्व का प्रयोग किया जाता है। फिल्टर के चोक होने पर इस वॉल्व के द्वारा ऑयल सीधे ही मेन गैलरी में पहुंच जाता है, यानी ऑयल फिल्टर नहीं होता एवं वॉल्व के माध्यम से सीधे मेन गैलरी में पहुंच जाता है, जिससे इंजन सीज नहीं हो पाता। बाईपास अरेंजमेंट में इंजन ऑयल का एक हिस्सा फिल्टर में से साफ होकर गुजरता है एवं एक हिस्सा बिना फिल्टर हुए ही सीधे मेन गैलरी में पहुंच जाता है। इस सिस्टम में कुल इंजन ऑयल का लगभग दस प्रतिशत भाग बाईपास हो जाता है, यानी बिना फिल्टर हुए सीधे मेन ऑयल गैलरी में पहुंचता है। आइए अब जानते हैं oil filter की संरचना के बारे में। oil filter में मुख्य रूप से निम्नलिखित भाग होते हैं: filter element, container या canister, centre tube, lower end cap एवं top end cap, base plate एवं कंप्रेशन स्प्रिंग। CONTAINER के अंदर filter element रहता है। इस एलिमेंट के बीच वाले भाग में CENTER TUBE स्थित रहती है। यह पूरी इकाई ऊपर एवं नीचे से बेस प्लेट एवं एंड कैप द्वारा बंद रहती है। Filter element oil filter का सबसे महत्वपूर्ण भाग होता है। यह इंजन ऑयल को खुद में से गुजरने देता है, लेकिन इंजन ऑयल की गंदगी को वहीं पर रोक लेता है। यानी जब इंजन ऑयल filter element में से गुजरता है तो इंजन ऑयल में जो गंदगी या गंदगी के कण होते हैं वे filter element में ही रुक जाते हैं एवं आगे नहीं बढ़ पाते और इस प्रकार से ऑयल साफ हो जाता है। ये filter element मुख्यतः FELT, कॉटन वेस्ट, कपड़े एवं PAPER के बने होते हैं। आइए अब जानते हैं कि यह फिल्टर कार्य कैसे करता है। इंजन oil filter के अंदर CONTAINER एवं filter element के बीच में से प्रवेश करता है। यहां से यह filter element में से गुजरता है एवं CENTER TUBE में पहुंचता है। Filter element में से गुजरते समय इसकी जो गंदगी है वह filter element में ही चिपक जाती है एवं साफ ऑयल ही CENTER TUBE में पहुंचता है, जहां से यह मेन ऑयल गैलरी या ऑयल संप में सप्लाई कर दिया जाता है।
आइए अब जानते हैं कि इंजन में मुख्यतः कितने प्रकार के oil filter प्रयोग किए जाते हैं। ऑटोमोबाइल इंजनों में प्रयोग होने वाले ऑयल फिल्टरों को मुख्यतः दो श्रेणियों में बांटा गया है, रिप्लेसेबल फिल्टर एवं cleanable filter. Replaceable filter यानी ऐसे फिल्टर जिन्हें एक निश्चित समय अवधि के बाद बदल दिया जाता है, यानी पुराने फिल्टर को निकालकर अलग कर दिया जाता है एवं उसके स्थान पर नया फिल्टर प्रयोग किया जाता है। इन फिल्टर के एलिमेंट मुख्यतः FELT एवं PAPER के बने होते हैं। आजकल इन्हीं फिल्टरों का प्रयोग प्रमुखता से किया जाता है। cleanable filter यानी ऐसे फिल्टर जिन्हें साफ करके दोबारा प्रयोग में लाया जा सकता है। इस श्रेणी में मुख्यतः चार प्रकार के फिल्टर आते हैं: cloth type filter, wire gauge filter, edge type filter एवं centrifugal filter. Cloth type filter में अच्छी क्वालिटी के मर्सराइज्ड क्लॉथ का प्रयोग filter element के रूप में किया जाता है। वायर गेज फिल्टर में बारीक पीतल की बनी हुई जाली का प्रयोग filter element के रूप में होता है। एज टाइप फिल्टर में पतली पतली ब्रास की बनी हुई प्लेट्स को एक दूसरे के ऊपर फिक्स करके filter element बनाया जाता है। centrifugal filter में इस फिल्टर के अंदर एक रोटर लगा होता है। इस रोटर के ऊपर दो जेट लगे होते हैं। जब oil filter इस रोटर में भरता है एवं जेट में से बाहर निकलता है तब यह ऑयल CONTAINER से टकराता है, जिसके कारण यह रोटर तेजी से घूमना स्टार्ट कर देता है। रोटर के घूमने से सेंट्रीफ्यूगल फोर्स उत्पन्न होता है, जिससे इंजन ऑयल की गंदगी बाहर आती है एवं रोटर के अंदर वाले भाग पर जमा हो जाती है एवं साफ ऑयल ही आगे बढ़ता है। तो ये कुछ प्रमुख जानकारी थी oil filter के बारे में। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक जरूर करें। यहां पर जो वीडियोस की लिंक दी हुई है आप इन पर क्लिक करके इन वीडियोस को भी जरूर देखें, ये आपके लिए बहुत हेल्पफुल होंगे। और साथ ही सब्सक्राइब बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें एवं बेल आइकन को दबा के नोटिफिकेशंस को भी ऑन कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।